राजधानी में हुई थी ज्वैलरी शोरूम से सबसे बड़ी चोरी, आज पकड़े गए 3 शातिर तो मिला 18 किलो सोना। जिस स्टाइल से पार किए थे 20 किलो सोने के गहने, उसी शातिर ढंग से छुपा कर भी रखा था। चादर के नीचे बोरे में भरा था सोना ही सोना। पुलिस ने देखा तो आंखों पर भरोसा नहीं हुआ। देखिए कौन है ये देश के सबसे शातिर चोर, जिनका सच सामने आते ही हर कोई हैरान हो रहा। दिल्ली से पूरे 1187 किलोमीटर दूर छत्तीसगढ़ का बिलासपुर शहर। रोजाना की तरह लोग यहां अपना दिन सामान्य ढंग से व्यतीत कर रहे थे। तभी पुलिस और खुफिया एजेंसियों की टीमें एक के बाद एक छापेमारी करती हैं और ऐसी जगह से 3 लोगों को गिरफ्तार किया जाता है जिसका अंदाजा पूरे शहर में किसी को नहीं था। इन तीनों व्यक्तियों के पास से मिलता है महज एक बोरा, लेकिन इस बोरे को जब खोलकर देखा जाता है तो सबकी आंखें चौंधिया जाती हैं। बोरे में रखे थे पूरे 18 किलो सोने के आभूषण। जब पुलिस ने ठिकाने पर छापा मारा तो चादर पर बिछे सोने को देखकर दंग रह गई। उस चादर पर सोने की इतनी ज्वेलरी रखी हुई थी जिसका वजन 18 किलो से भी ज्यादा था। पुलिस जिस वक्त छापा मारने पहुंची थी उसी समय इन गहनों को चादर, बैग और बोरे में छुपाकर रखा जा रहा था। देश की राजधानी दिल्ली में रविवार को ज्वेलरी शोरूम से 25 करोड़ रुपए की सोने की चोरी हुई थी। इस खबर ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। इसी मामले में छत्तीसगढ़ में पुलिस ने चोरी किए गए माल के साथ साथ 3 चोरों को गिरफ्तार किया है और इसमें इसका मास्टरमाइंड भी शामिल है। बिलासपुर पुलिस की ACCU और सिविल लाइन थाने की टीम ने अपने यहां 7 चोरियों को अंजाम देने वाले लोकेश श्रीवास को दुर्ग के स्मृति नगर थाना क्षेत्र से पकड़ा है। उसके पास से दिल्ली में ज्वेलरी शोरूम में चोरी की गई 18 किलो सोने की ज्वेलरी भी बरामद हुई है। आरोपियों से अलग अलग चोरी के मामलों में कुल 13 लाख रुपए कैश भी जब्त हुआ है। आरोपियों के पकड़े जाने की सूचना जैसे ही दिल्ली पुलिस को मिली, तुरंत ही दिल्ली पुलिस की टीम बिलासपुर पहुंच गई। पुलिस ने लोकेश के दूसरे साथी शिवा चंद्रवंशी को करवधा से ज्वेलरी सहित पकड़ा है, जबकि लोकेश खिड़की से कूदकर भागने में सफल रहा। पुलिस की जांच के दौरान पता चला है कि जंगपुरा में ज्वेलरी शोरूम में चोरी को अंजाम देने वाला मास्टरमाइंड दक्षिण भारत में ऐसी कई वारदातों को अंजाम दे चुका है। राजधानी दिल्ली में ये ज्वेलरी शोरूम से अब तक की सबसे बड़ी चोरी थी। जंगपुरा इलाके के भोगल मार्केट में जिस ज्वेलरी के शोरूम में ये चोरी हुई थी उसे उमराव सिंह और महावीर प्रसाद जैन मिलकर चलाते हैं, इसलिए इस शोरूम का नाम उमराव ज्वेलरी है। 24 सितंबर को दिन भर के कारोबार के बाद करीब रात के 8 बजे दुकान बंद की गई थी और अगले दिन यानी सोमवार को बाजार की छुट्टी थी। लेकिन जब मंगलवार को सुबह 10:30 बजे शोरूम का ताला खोला गया तो फिर सबके होश उड़ गए थे। चोरों ने पूरी दुकान को साफ कर दिया था। न सिर्फ दुकान की अलमारियों और शोकेस में रखी ज्वेलरी चुराई गई, बल्कि खुफिया स्ट्रांग रूम तक में सेंधमारी की गई थी। सोने चांदी की ज्वेलरी के अलावा कीमती जेम्स स्टोन यानी हीरे जवाहरात तक सब कुछ इन चोरों ने उड़ा लिए थे। फिलहाल पुलिस इस पूछताछ में लगी है कि आखिर आरोपियों ने दिल्ली में चोरी का ये प्लान कितने दिनों में तैयार किया। सोने की ज्वेलरी तो बरामद हो गई है, लेकिन आखिर हीरे और जवाहरातों को कहां छुपा कर रखा गया है। Bureau report, media Halchal.